Hello guys, welcome back to my YouTube channel. और मैं आशा करता हूँ कि आप सभी ठीक होंगे। तो फिर आज हम देखने वाले हैं Kirchoff Equation. तो फिर चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक, ठीक है। मान लेते हैं, मान लो ए जो है बी में परिवर्तित हो रहा है, ठीक है। ए जो है वो अभिकारक है और बी जो है वो प्रोडक्ट है, ठीक है। तो फिर माना टी वन ताप से जो है ए प्रारंभ होकर टी टू ताप पर जो है बी में परिवर्तित हो रहा है। क्या बोल रहा है, टी वन ताप पर जो है ए प्रारंभ होगा, ठीक है, और टी टू ताप पर जो है वो बी में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है। यह प्रक्रम जो है दो प्रकार से कराया जा सकता है, चलिए देखते हैं। I hope इतना समझ आया होगा, है ना। सिंपल सही है, कुछ नहीं है, लिखा हुआ है, आपको याद करना है और अच्छे से समझना है। अब देखते हैं स्थिर दाब पर जो है किरचॉफ समीकरण। स्थिर आयतन पर भी किरचॉफ समीकरण है, लेकिन सबसे पहले जो है स्थिर दाब पर किरचॉफ समीकरण देख लेते हैं, ठीक है। अब उसी में का जो है पहली विधि देखते हैं। माना माना कि ए का जो है बी में परिवर्तन टी वन ताप तथा स्थिर दाब पर कराया जाता है। क्या बोल रहा है, ए का जो बी में परिवर्तन है वो टी वन ताप तथा स्थिर दाब पर जो है कराया जाता है। हम क्या पढ़ रहे हैं, स्थिर दाब पर, है ना, तो फिर लिखेंगे कि स्थिर दाब पर कराया जाता है, ठीक है। इस प्रक्रम में ताप टी वन पर अवशोषित ऊष्मा प्रारंभिक तथा अंतिम अवस्थाओं की एंथैल्पियों का अंतर होगा। अभी जो टी वन टेम्परेचर है ना, तो फिर इस टेम्परेचर में जो अवशोषित ऊष्मा है वो जो है प्रारंभिक और अंतिम एंथैल्पियों का अंतर होगा। अब देखिए प्रारंभिक एंथैल्पी और अंतिम एंथैल्पी कैसे पता करेंगे, है ना। तो फिर यहाँ पर जो है ए का जो है बी में परिवर्तन हो रहा है, तो फिर अंतिम एंथैल्पी का वो लिख सकते हैं हम एच बी, है ना, और प्रारंभिक एंथैल्पी जो है एच ए। तो फिर अंतिम एंथैल्पी पर जो है प्रारंभिक एंथैल्पी को घटा देंगे, है ना। तो फिर ये हमने घटा दिया, ये जो है अंतिम एंथैल्पी है एच बी और ये जो है प्रारंभिक एंथैल्पी एच ए, ठीक है। तो फिर इसको हम लिख सकते हैं डेल्टा एच वन, इसको हम डेल्टा एच वन करके इक्वेशन नंबर वन देंगे, ठीक है। I hope इतना समझ आया होगा आप लोगों को। अब देखते हैं अवस्था बी का ताप टी वन से टी टू तक बढ़ाया गया, ठीक है, सिंपल सा है। और जो बी है उसका ताप जो है टी वन से जो है टी टू बढ़ाया गया, ठीक है। माना कि T two minus T one बराबर डेल्टा टी। अब देखिए ताप का अंतर निकालेंगे तो फिर T two minus T one ही करेंगे, है ना। तो फिर इसको हम डेल्टा डेल्टा टी कर देंगे, ठीक है। तो फिर कितना ताप बढ़ा ताप बढ़ाया गया, टोटल डेल्टा टी ताप बढ़ाया गया, है ना। इस ताप की वृद्धि में दी गई ऊष्मा delta T C P B होगा, ठीक है। अब ये डेल्टा टी टेम्परेचर बढ़ाएगा, ठीक है। तो फिर इस टेम्परेचर में जो है उसको दिया कितना ऊष्मा दिया गया उसको यहाँ पर लिखा गया है। तो फिर कितना ऊष्मा दिया गया चलिए देखते हैं। Delta T C P B ऊष्मा दिया गया, ठीक है। यहाँ पर जो है ये सी पी बी जो है वो ना ये ना अवस्था बी में तंत्र की ऊष्माधारिता है, ठीक है। ये जो है ये सी पी बी जो है वो अवस्था बी में जो है तंत्र की ऊष्माधारिता है, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, इसको इक्वेशन नंबर टू दे देते हैं। अब देखते हैं दूसरी विधि, है ना। दूसरी विधि, इस विधि में ए का ताप पहले टी वन से बढ़ाकर टी टू कर दिया जाता है, ठीक है। इस विधि में ए का टेम्परेचर जो है पहले टी वन से जो है बढ़ाकर टी टू कर देते हैं, ठीक है। इस ताप वृद्धि में डेल्टा टी सी पी ए ऊष्मा अवशोषित होगा, ठीक है। अब टी वन टी टू ताप बढ़ा दिया तो फिर इस ताप की वृद्धि से जो है वो delta T C P A ऊष्मा अवशोषित करेगा, ठीक है। जबकि सी पी ए अवस्था में, अवस्था ए में तंत्र की ऊष्माधारिता है, ठीक है। ये जो सी पी ए जो है वो अवस्था ए में तंत्र की ऊष्माधारिता है। परिवर्तन ए का बी में, ठीक है, ए से बी को अब टी टू ताप पर होने देते हैं, जिससे एंथैल्पी में अंतर। अब देखिए ये जो परिवर्तन हो रहा है उसको जो है वो टी टू ताप पर होने देते हैं, ठीक है। अब तो फिर होने देते हैं जिससे जो है एंथैल्पी में परिवर्तन होगा उसको देखते हैं। तो फिर आ गया enthalpy H B minus H A बराबर डेल एच टू, ठीक है। वहाँ पर हमने क्या निकाला था, डेल एच वन निकाला था, है ना, और अभी जो है del sorry delta H two निकाले हैं, है ना। तो फिर ये इसको जो है इक्वेशन नंबर थ्री दे देते हैं। अतः डेल्टा टू ऊष्मा का अवशोषण होगा, ठीक है। दूसरी विधि में ऊष्मा होगा, यानी कि दूसरी विधि में जो है कितना ऊष्मा हुआ उसको देखते हैं, ठीक है। तो फिर delta T C P A plus delta H two, ठीक है, डेल्टा एच टू हमने निकाला था और कितना ऊष्मा अवशोषित हुआ, delta T C P A ऊष्मा अवशोषित हुआ और इतना ये आया है ना। तो फिर इन दोनों को जो है यहाँ पर प्लस कर देंगे, ठीक है। इसको हम इक्वेशन नंबर फोर देते हैं। अब देखिए ऊष्मा गति का प्रथम नियम लगाते हैं, ठीक है। ऊष्मा गति का प्रथम नियम क्या है आप सभी को पता है, है ना। ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है ना ही नष्ट किया जा सकता है, केवल उसको एक रूप से जो है दूसरे रूप में जो है परिवर्तित किया जा सकता है, है ना। तो फिर उसके हिसाब से जो है दोनों विधियों में ऊष्मा परिवर्तन जो है एक समान रहना चाहिए, ठीक है। ऊष्मा गति का नियम यही कहता है कि दोनों प्रकार से जो है ऊष्मा में जो परिवर्तन हुआ उसको जो है बराबर रहना चाहिए। तो फिर चलिए कर देते हैं बराबर। पहले जो है डेल्टा एच वन भी कर सकते हैं, यहाँ पर नहीं करोगे तो भी ठीक है, ठीक है। तो फिर delta H one delta T C P B इतना आया था, ठीक है। और दूसरे बार में क्या आया था, delta T C P A plus delta H two इतना आया था, ठीक है। इसको हम इक्वेशन नंबर फाइव दे देते हैं। अब देखते हैं इसको हम कैसे लिख सकते हैं, है ना। अब देखिए यहाँ पर देखिए डेल्ट यहाँ पर देखिए डेल्टा टी सी पी बी है ना, इसको अपने स्थान पर रहने देते हैं और ये जो delta T C P A जो है इसको इधर ला देंगे, है ना। तो फिर ये प्लस में है तो फिर इधर आया तो फिर ये माइनस में आ गया, ठीक है। तो फिर और इधर ये माइनस में हो गया, ठीक है। और इधर जो है डेल्टा एच टू अपने स्थान पर है, डेल्टा एच वन को इधर लाएंगे तो फिर ये माइनस में आ जाएगा, ठीक है।
अब इतना हो जाने के बाद यहाँ पर देखिए डेल्टा टी जो है इधर आ गया, इसको जो है कॉमन देखिए, इसमें दोनों में कॉमन क्या है, डेल्टा टी है ना। तो फिर डेल्टा टी इन दोनों में कॉमन है और इसका डेल्टा टी का गुना जो है इससे हुआ है, इधर भी डेल्टा टी का गुना जो है इससे हुआ है, है ना। तो फिर डेल्टा टी दोनों में कॉमन है तो फिर इसको कॉमन निकाल कर जो है इसको जो है इधर ला दी है ना, क्योंकि इसके साथ गुणा हुआ है तो फिर तो फिर delta H two minus delta H one के जो है नीचे इसको ला दिए, ठीक है। और जितना बचा उसको यहाँ पर रहने देते हैं। अब इसको जो है हम ऐसे भी लिख सकते हैं, है ना, डेल्टा सी पी बराबर del delta H upon delta del T, है ना, सॉरी डेल्टा डेल डेल्टा ऐसा बहुत सारा है, तो फिर मेरे से जो है इधर उधर हो सकता है ना, मेरे जुब मेरा जुबान जो है फिसल सकता है, लेकिन आप जैसा लिखा है वैसे ही लिखेंगे, है ना। तो फिर del delta H upon delta T constant P, कैसा है इतना समझ आ गया है ना। तो फिर इसको जो है इक्वेशन नंबर सिक्स दे देते हैं। अब देखिए डेल्टा सी पी अंतिम तथा प्रारंभिक अवस्थाओं की ऊष्माधारिताओं का अंतर है, ठीक है। यदि डेल्टा टी ताप में सूक्ष्म वृद्धि हो तो डेल्टा टी के स्थान पर del del sorry del T लिखा जा सकता है, ठीक है। अब ताप में जो है सूक्ष्म वृद्धि करेंगे तो फिर डेल्टा की जगह जो है डेल लिख सकते हैं, ठीक है। तो फिर चलिए लिख देते हैं del delta H upon del T constant P बराबर del sorry delta C P, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर सेवन दे देते हैं। अब देखिए इस समीकरण को Kirchoff Equation कहते हैं, यानी कि ये वाला जो इक्वेशन है इसको जो है यही जो है वो किरचॉफ समीकरण है, ठीक है। यहाँ एंथैल्पी स्थिर दाब पर अभिक्रिया की एंथैल्पी है, यहाँ डेल्टा एच जो है स्थिर दाब पर अभिक्रिया की एंथैल्पी है। इतना भी लिखोगे तो फिर आपको नंबर मिलेगा। यदि यदि आगे भी सॉल्व करना चाहेंगे तो फिर चलिए देखते हैं आगे भी, है ना। समीकरण सेवन को इस प्रकार से भी लिखा जा सकता है। इसको हम लिख सकते हैं डी डेल्टा एच बराबर delta C P D T, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर एट दे देते हैं। अब ये जो आठवां समीकरण है इसको जो है टी वन तथा टी टू के मध्य जो है समाकलन कर देंगे, ठीक है। तो फिर चलिए समाकलन कर देते हैं, समाकलन का चिन्ह लगाएंगे टी वन टी टू, है ना। तो फिर यह आ जाएगा, यह आ जाएगा delta H two minus delta H one बराबर delta C delta C P कोष्टक में delta two sorry T two minus T one, ठीक है। इसको इक्वेशन नंबर नाइन दे सकते हैं और ये भी जो है किरचॉफ का समीकरण है। अब चलिए देखते हैं स्थिर आयतन पर किरचॉफ समीकरण, ठीक है। देखिए गाइस, हमने जैसे स्थिर दाब पर किरचॉफ का समीकरण निकाला था, वैसे ही जो है आपको भी स्थिर आयतन पर जो जो है किरचॉफ समीकरण निकालना है, ठीक है। यहाँ पर जो है डेल्टा एच की जगह जो है डेल्टा यू आएगा, यानी कि आंतरिक ऊर्जा आएगा, और यहाँ पर जो है C P delta C P के जगह में जो है डेल्टा सी वी आएगा, ठीक है। बाकी ऐसे आप लिख सकते हैं।
अगर आप ये स्थिर आयतन पर किरचॉफ समीकरण याद नहीं करते हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि ज़्यादातर जो है स्थिर दाब पर किरचॉफ समीकरण पूछा जाता है, है ना। तो फिर इसको जो है आप इतना भी सॉल्व कर दोगे तो फिर ठीक है, नहीं तो फिर और भी ठीक है, है ना, क्योंकि स्थिर दाब पर ज़्यादा पूछा जाता है, स्थिर आयतन पर अधिकतर एक बहुत ही कम ही पूछा जाता है, है ना। तो फिर स्थिर दाब वाला आप अच्छे से याद करेंगे। और I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए थोड़ा सा भी हेल्पफुल रहा होगा। तो फिर प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, दोस्तों में भी शेयर करेंगे ताकि उनका भी फ़ायदा हो, है ना। और केमिस्ट्री से रिलेटेड नोट्स वगैरह आपको मिलती ही रहते हैं, तो फिर सब्सक्राइब जरूर करेंगे और कमेंट भी ज़रूर किया करें, भले ही लाइक शेयर ना करें लेकिन कमेंट ज़रूर करें, है ना। तो फिर अच्छे से स्टडी कीजिए, यही हमारी कामना है। और आप लोगों से विदा लेते हैं और Thankyou mere video को वॉच करने के लिए।